अच्छा भाई आ, कल की क्लास में जो है हम लोगों ने कुछ चीज़ें देखी थी which was related to your assembly language assembly language की हमने सारी इंस्ट्रक्शंस को बस एक तरीके से रीड किया था। मैंने मैं ये नहीं कह रहा कि समझाया था मैं ये कहूँगा कि हमने सिर्फ रीड किया था सारी इंस्ट्रक्शंस को। आज हम लोग जो है हर एक एक इंस्ट्रक्शन को डिटेल में देखेंगे विद एग्जाम्पल सारी चीज़ों को और आप लोगों से पास पास के क्वेश्चन डिस्कस करूँगा। पहले जो है आज के दिन जो है हम लोगों ने कोशिश करने के तीन सवाल सॉल्व कर लें इसके। अच्छे खासे लेंदी क्वेश्चन होते हैं। मतलब लेंदी नहीं होते, मैं तो थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता करके पढ़ाऊंगा आप लोगों को। बिल्कुल ये Assembly language के अपडेटेड नोट्स हैं, वो आप लोगों को मिल जाएंगे, टेंशन नहीं इसमें, सही है। तो अब तुम लोगों के जो है मुझे आज जो चीज़ करानी है that is पुराने क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। जब वो पुराने सवालात हो जाएंगे फिर हम लोग मूव करेंगे आप लोगों के नए क्वेश्चंस के ऊपर, जो रीसेंट पास पेपर्स के नाइन सिक्स वन एट के जो क्वेश्चंस हैं, तो उनको देखेंगे। उनको देखने के बाद आप लोगों का असेंबलर का जो कॉन्सेप्ट है वो रह जाएगा। तो कल की क्लास में इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ये चैप्टर जो है वो वाइंड अप हो जाएगा। आज की क्लास हम बेसिक अपनी स्ट्रॉन्ग करेंगे ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये इनमें मार्क्स हमने ज़ाया नहीं करने अपने, तो ये चीज़ हमने अपनी स्ट्रॉन्ग करनी है। इसको स्ट्रॉन्ग करने के बाद हम लोग इंशाअल्लाह जो थियोरेटिकल क्वेश्चंस हैं, थियोरेटिकल क्वेश्चंस के बाद आप लोगों के असेंबलर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं और सिंबल टेबल से रिलेटेड हैं, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे आप लोगों की कल। ये ये सारा काम कल होगा। आज की क्लास में इन सारी इंस्ट्रक्शंस का मास्टर करना है हम लोगों ने। मेरे ख्याल से इन और आउट जो है ये इन जो है वो रह जाएगा आज की क्लास में, क्योंकि इन एक ऐसा आ, हम लोगों का वो है Assembly language की इंस्ट्रक्शन है which is not which which was not in your nine six zero eight का जो पुराना कोड था आप लोगों का, उसमें नहीं था ये, सही है बेटा। आज मैं दो सवाल करूंगा, मेरे साथ आप सब ने दो सवाल करने, उसके बाद तीसरा सवाल जब आप लोग खुद करोगे, ठीक है। फिर कल हम लोग जो है कल इंशाल्लाह मुश्किल सवालात पे जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो let's start. एक दफ़ा एक रिकॉल करते हैं बेटा, नोट्स मिल जाएंगे जैसे ये चैप्टर खत्म होगा नोट्स मिल जाएंगे, टेंशन नहीं लो उसकी। जल्दी से रिकॉल करते हैं इस चैप्टर को, आ, कुछ इंस्ट्रक्शंस को रिकॉल करते हैं। या एक काम करेंगे, आ, जैसे जैसे हम लोगों के पास इंस्ट्रक्शंस आती रहेंगे ना सवाल के अंदर, उसके साथ साथ हम लोग रिकॉल कर लेंगे, ठीक है। तो let's start with your question. Okay जी, बिस्मिल्लाह करते हैं। देखो बहुत आसान है, कोई मसले की बात नहीं है, इट्स इट्स वेरी सिंपल, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है इसके अंदर आप लोगों की। तो हम लोगों को जो चीज़ कह रहा है ना उसके मुताबिक हम लोगों ने चीज़ों को करना है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल सपोज करते हैं ये आप लोगों के, इसको थोड़ा सा ब्रेक डाउन करता हूँ इस डायग्राम को, आप लोगों को थोड़ा समझ आने लग जाए। ये लेफ्ट साइड पे जो है हम लोगों की इंस्ट्रक्शंस है, और इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो भी एक एड्रेस के अंदर स्टोर हो रही होती हैं। जब भी आप इंस्ट्रक्शंस को टाइप कर रहे हो तो ऑफकोर्स वो भी आप लोगों के किसी न किसी पर्टिकुलर एड्रेस पे जाके जो है वो स्टोर हो रही हैं। ये सब आप लोगों के वो एड्रेसेस हैं जहाँ पे आपकी इंस्ट्रक्शंस, Assembly language की इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं सारी। अभी सब सीखेंगे इनको किस तरीके से करते हैं, सब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को ब्रेक डाउन करेंगे। अब ये वाला जो आप लोगों का कॉलम है इंस्ट्रक्शन एड्रेस, तो जितनी इंस्ट्रक्शंस एड्रेस हैं आप लोगों के, आपने उनको यहाँ पे एक एक करके हम लोग जिस इंस्ट्रक्शन को डील करेंगे, जैसे ट्वेंटी को डील करें तो यहाँ पे हम लिख देंगे ट्वेंटी, इंस्ट्रक्शन नंबर ट्वेंटी, उसको हम डील कर रहे थे। फिर उसमें जो भी चीज़ इंस्ट्रक्शन ट्वेंटी में होगी वो इसी पर्टिकुलर रो के अंदर आप लोग परफॉर्म करोगे। फिर उसके बाद ये जो छोटी सी चीज़ नीचे दिख रही है तुम लोगों को, which is one zero, one hundred, one hundred and one, one hundred and one zero two, one zero three, ये सब क्या है? ये वो मेमोरी एड्रेसेस हैं जो आप लोगों के डेटा स्टोर कर रहे हैं। जैसे हमने कल की क्लास में जो मेमोरी एड्रेसेस ये देखे थे, तो ये वाली जो चीज़ है ना, that's one zero one, one hundred, वो सारी चीज़ें हैं। सही। इंस्ट्रक्शन एड्रेस में ये सारी चीज़ें आएंगी कि कौन सी इंस्ट्रक्शन को आप डील कर रहे हो। अभी आहिस्ता आहिस्ता सब चीज़ें क्लियर होंगी, टेंशन नहीं लो अभी फिलहाल। अच्छा, फिर बाकी ये यहाँ पे भी वैल्यूज लिखी हुई हैं one zero one, one zero two. अगर कोई वैल्यू इंस्ट्रक्शन के अंदर हम लोग चेंज करेंगे तो वो फिर हमें यहाँ पे शो करके दिखानी पड़ेगी, ठीक है। तो let's start, Aahista Aahista थोड़ा बहुत चलते हैं लेके चीज़ों को। अच्छा, सबसे पहली instruction which is L D D one zero three, सही है। क्या इंस्ट्रक्शन है? L D D one zero three. मैं इसको बहुत ज़्यादा कोशिश करूंगा कि ब्रेक डाउन करके पढ़ा सकूं आप लोगों को, क्योंकि अभी फ़िलहाल आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो रहा है, बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है इसमें। मतलब आज की पूरी क्लास हम सिर्फ तीन सवाल सॉल्व करेंगे। इसकी बस वजह ये है कि मैं बहुत आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को ब्रेक डाउन करके समझाता रहूँगा और जितनी प्रैक्टिस करते रहोगे इतना टाइम ही लगेगा इसको सॉल्व करने में, ठीक है। चलो, सबसे पहली इंस्ट्रक्शन है L D D one zero three. L D D कौन सी हम लोगों की एड्रेसिंग होती है, हम भूल चुके हैं भाई, सही है। हम वापस ऊपर आए, हमने देखा it is direct addressing, उसके साथ आपको एक एड्रेस दिया हुआ होता है, आपको ये पूरी टेबल मिलेगी एग्जाम में, उसकी टेंशन नहीं लेना, सही है। लेकिन फिर भी आपको बाय टाइम इसकी याद इतना हो जाता है कि सिर्फ अगर कभी कंफ्यूजन होगी तो जाके देख लेंगे, अगर कंफ्यूजन नहीं होगी तो हम आगे बढ़ जाएंगे, सही है। तो एल डी डी और एड्रेस, डायरेक्ट एड्रेसिंग होती है, load the content of the location at the given address, मतलब एड्रेस दिया हुआ है, एड्रेस पे जाओ, वैल्यू उठाओ। अच्छा, one zero three, one zero three पे क्या वैल्यू है सब चैट पर बताएं, मेरे साथ सब चैट पे एक्टिव रहेंगे। मुझे बताओ अक्यूमुलेटर में क्या चीज़ लोड होनी चाहिए, मेरे अक्यूमुलेटर में क्या चीज़ लोड होनी चाहिए। सब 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 एक्टिव रहेंगे, कोई भी जो है वो चैट के अलावा कहीं और ना देखते रहे। जल्दी सब चैट ओपन करके बैठे, फौरन फौरन जल्दी से चैट ओपन करो सब। मैं जो सवाल करूं, क्योंकि ये मैं अकेला सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, या आप लोगों ने मेरे साथ सॉल्व करवाने सारे सवाल। जल्दी जल्दी सब चार्ट ओपन कर लें अपनी। अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू आनी चाहिए? L D D one zero three. One zero three पे जाओ, वन जीरो थ्री पे आ गए, एड्रेस जो भी वैल्यू थी अक्यूमुलेटर में लोड कर दो। यहाँ पे सब चेक कर सकते हैं, पहली रो उन्होंने आपको करके दी भी है ट्वेंटी, ठीक है जी।
अच्छा अब हम लोगों ने अक्यूमुलेटर में वैल्यू जीरो लोड कर दी है। Let's move on to twenty one. अब ट्वेंटी वन की तरफ चलते हैं हम लोग। ट्वेंटी वन में क्या हो रहा है भाई? C M P one zero one, C M P one zero one. तो सी एम पी क्या है, भूल गया भाई मैं, हम जरा जाके देखते हैं। सी एम पी और एड्रेस, हैशटैग तो नहीं था ना उसके अंदर, तो ये वैल्यू की बात नहीं हो रही है, एड्रेस से कंपैरिजन है। Compare the content of accumulator with the content of address, मतलब जाके चेक करो वन जीरो वन पे क्या वैल्यू है। सब चैट पे जवाब दें मुझे, वन जीरो वन पे क्या वैल्यू है? टू वैल्यू है, सही है। इसको कंपेयर करना है, किससे कंपेयर करना है, किससे कंपेयर करना है? The value in accumulator which is zero. क्या ये कंडीशन ट्रू है, यस या नो? ट्रू या फॉल्स में जवाब दो, ट्रू या फॉल्स में जवाब दो मुझे। इसको हम लोगों ने अक्यूमुलेटर की वैल्यू से कंपेयर करना है, तो क्या टू जीरो के बराबर है? It's false. तो हमारी जो कंडीशन हो गई है वो हो गई है फॉल्स। चलो अब आते हैं तो ट्वेंटी पे हम कुछ करेंगे, यहाँ पे आपने कुछ भी रो के अंदर करके नहीं दिखाना है, हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। अब जो हम लोगों के पास जो चीज रह जाएगी, that's let's move on to twenty two. How did, how did you understand its address as there is no hashtag? बिल्कुल मादी ऐसे ही है। अगर यहाँ पे हैशटैग होता, चलो फिर से देखो, फिर से देखो, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। हमने अभी पहली इंस्ट्रक्शन कर ली है L D D one zero three, यहाँ तो कोई मसला Ayesha? L D D one zero three में मसला है तो पूछ लो, कोई मसले की बात नहीं, पूरा एक्सप्लेन हो जाएगा। चलो चलो ठीक है, यहाँ तक कोई इशू नहीं। L D D one zero three is direct addressing, one zero three पे जाओ, वहां से जो वैल्यू है उसको अक्यूमुलेटर में लोड कर दो which is zero. अब हम बात कर रहे थे ट्वेंटी वन की, तो जब ट्वेंटी वन पर आए तो ये कंपेयर हो रहा था। कंपेयर में दो तरीके के कंपेयर होते हैं, एक कंपेयर होता है हैशटैग टू, इस तरीके का होता है, तो ये वैल्यू के साथ कंपेयर करवा रहे हैं। अब वो दूसरी चीज होती है एड्रेस के साथ करवाते हैं which is one zero one. तो आप वन जीरो वन पे जाओ, उधर जो वैल्यू है उसको कंपेयर करवाओ अक्यूमुलेटर के अंदर जो वैल्यू मौजूद है अभी फिलहाल। ये मुझे किस तरीके से पता चला, हम जाके पढ़ सकते हैं, कोई मसले की बात नहीं है। कंपेयर, कंपेयर द कंटेंट, आयशा गौर से पढ़ो, compare the content of accumulator, जो अक्यूमुलेटर का कंटेंट है उसको कंपेयर करो किससे, with the content of address. ये जो एड्रेस है इस पे जो कंटेंट है उससे जाके कंपेयर करो। आयशा यहाँ तक समझ आया? तो हमें टू को कंपेयर करवाना है किससे, अभी अक्यूमुलेटर में जो वैल्यू है which is zero. तो इसका आंसर क्या आएगा, C M P one zero one का आंसर क्या आएगा, इज इट ट्रू या फॉल्स? सब जवाब दें, इज इट ट्रू या फॉल्स? इट इज फॉल्स। चलो यहां तक हो गया सबको क्लियर, ये हो गया जी फॉल्स। अच्छा let's move on to twenty two. अब हम ट्वेंटी टू पे चले गए, इंस्ट्रक्शन एड्रेस ट्वेंटी टू। बिल्कुल ऐसी है अब्दुल्ला इमरान, हमेशा ट्रू या फॉल्स में आएगा। नहीं, हम कहीं लिखेंगे नहीं, बस अपने दिमाग में रखो, क्योंकि हम कंपेयर वाली जो इंस्ट्रक्शन होती है ना वो हमेशा एक जंप के उसके साथ फॉलो कर रही होती है। पहले जंप की, पहले कंपेयर की इंस्ट्रक्शन आती है, फिर जंप की आती है। ये जो ट्रू एंड फॉल्स है ना, ये हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, सही है। चलो let's, let's go J P E thirty. अब ये क्या चीज़ है भाई, J P E thirty मैं भूल गया हूँ, हम चले ऊपर चले, ऊपर जाने के बाद हम लोगों ने फिर से पढ़ा इसको। फॉलोइंग अ कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन, एक कंपेयर इंस्ट्रक्शन जो होगी वो पहले होगी, फिर आएगा jump to address if the compare was true. क्या हमारा कंपैरिजन ट्रू था, यस या नो? ये बताओ सब, क्या हमारा कंपैरिजन जो था सीएमपी का जो आंसर आया था वाज इट ट्रू, यस या नो? इट वाज फॉल्स। तो क्या हम जंप करेंगे, यस या नो? जेपीई था, जेपीई में कह रहा है कि अगर ट्रू हो तो जंप करना। हुसैन गौर से पढ़ो, जेपीई क्या कह रहा है, if the compare was true then jump, तो हम जंप नहीं करेंगे बेटा। Compare was false, Hussain, Hussain yes या नो बेटा, ये बताओ जल्दी से, कंपेयर वाज फॉल्स या true? CMP was false या ट्रू, ये बताओ। जो हमारा सीएमपी 101 किया था वो फॉल्स आया था या ट्रू आया था? फॉल्स आया था ना, तो अगर वो फॉल्स आया है तो हम जंप नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि जीपीई जब जंप करता है अगर कंपैरिजन ट्रू हो तो। क्लियर हुआ हुसैन? चलो बेहतरीन। तो हम लोग ये चीज नहीं करेंगे, हम इसको भी खाली रहने देंगे, ये भी रो हमारी खाली रहेगी, कुछ भी नहीं करना इसमें हम लोगों ने, सही है। Let's move on to twenty third instruction number twenty third. चलो ट्वेंटी थर्ड पर आ गए हम लोग। अब वो क्या कह रहे हैं, L D D one hundred, L D D one hundred करो सब। अब मैं नहीं बता रहा इसको। L D D is direct addressing, one hundred पे, 100 पे जाओ, जो वैल्यू मौजूद है अक्यूमुलेटर में लोड कर दो। तो हम यहाँ पे अक्यूमुलेटर में इसको लोड करके दिखा देंगे विच इज 1। आयशा नहीं नहीं नहीं, एल डी डी की बात हो रही है, वैल्यू लोड करनी है अक्यूमुलेटर में। फिर से देखो आयशा, गौर से देखो, 23 में क्या थी, L D D 100, L D D 100 is what, जाके हमने पढ़ा, फिर से भूल गए तो पढ़, पढ़ लेंगे फिर से जाके। बेटा L D D, it's not L D M, Abdullah Imran, L D D पढ़ो गौर से। Direct addressing, load the content of the location at the given address to accumulator. Ayesha clear हुआ ये चीज? एड्रेस पे जाओगे, एल डी डी 100 लिखा हुआ है, एड्रेस पे जाओगे, वहां से वैल्यू उठाओगे, अक्यूमुलेटर में लोड कर दोगे, यहाँ पे वैल्यू आ गई 1। क्लियर? पता नहीं, देखते हैं, बात करते हैं इसके बारे में आदि, आहिस्ता आहिस्ता देखते हैं। चलो let's move on to 24, instruction number 24। अब वो क्या कह रहा है, अब वो कह रहा है ऐड 101। अब मुझे, मुझे कंफ्यूजन हो गई, मुझे नहीं याद आ रहा क्या है भाई ऐड। हम गए ऊपर, हम जाके फिर से पढ़ा, ऐड एड्रेस, एड्रेस दिया हुआ होगा उसके साथ, वैल्यू नहीं दी हुई, एड्रेस दिया हुआ है। Add the content of the given address to the accumulator. इतना सिंपल काम है, सिर्फ कंटेंट ऑफ जो भी एड्रेस पे कंटेंट है उसको अक्यूमुलेटर के कंटेंट के साथ ऐड कर दो। तो अब वो क्या कह रहा है, ऐड 101, 101 पे क्या वैल्यू है, जल्दी से बताओ सब, 101 पे क्या वैल्यू है हमारे पास, 101 में क्या वैल्यू है?
टू। अच्छा, और हम लोगों के पास जो टू तो ये हो गया, और अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है? अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है? वन। तो ऐड कर दो दोनों को, ऐड कर दो और अक्यूमुलेटर में स्टोर कर दो, तो दैट्स थ्री। यहाँ तक सब मेरे साथ हैं? यस या नो? हमने क्या किया है, ऐड one zero one, one zero one पे गए, वैल्यू को देखा, अक्यूमुलेटर में जो वैल्यू थी उसको ऐड कर दिया। देखो कोई मसले की बात नहीं, इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है, जो मसला हो पूछ लो, नहीं समझ आया रिपीट करवा लो, कोई इशू नहीं, समझ आना जरूरी है। बिल्कुल three is the right answer. ठीक है, चलो लेट्स मूव ऑन। कोई मसला तो नहीं यहाँ तक किसी को भी? अच्छा थ्री वाई, अब सुनो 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 सुनो, एक मिनट एक मिनट, ट्वेंटी फोर। अच्छा आंसर थ्री है, क्यों? गौर से सुनो, इसमें क्या कह रहे हैं वो, ऐड वन जीरो वन, तो आपने वन जीरो वन पे जाना है। ऐड का मतलब ये होता है कि आप वन जीरो वन पे जाओ और उस पर जो वैल्यू पड़ी हुई है उसको उठाओ, और जो अक्यूमुलेटर में वैल्यू है, अभी अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है अभी फिलहाल आयशा, अभी अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है? वन, तो वन प्लस टू आंसर क्या आएगा? वन प्लस टू आंसर क्या आएगा? थ्री। तो ये आपने थ्री अक्यूमुलेटर में डाल दिया, कोई मसला इसमें अब? आयशा क्लियर है? चलो बेहतरीन, let's move on. Twenty five, twenty five में क्या कह रहे हैं वो? Let's, let's write it. So twenty two वाला इज कंफ्यूजिंग, which one? इसकी बात कर रहे हो अबीरा? इस चीज की बात कर रही हो ना तुम, तुम इस चीज की बात कर रही हो? हाँ ना, तो हमने जंप नहीं किया ना अबीरा। चलो ये चीज क्लियर हो जाएगी, ये बहुत दफा रिपीट होता है, इसको टेंशन ना लो, इसको मैं करके फिर से दिखाऊंगा। सही, इसको हम फिर से करके देखेंगे, उसकी टेंशन ना लो, जेपीई की टेंशन नहीं लो, ये बार बार रिपीट होगा। बस अभी फिलहाल के लिए ये याद रखो कि हमारा compare was false, compare false था, तो जेपीई पे हम लोग जंप नहीं करेंगे। जो वो कहने, कह रहा था ना करने को थर्टी पे जंप कर दो, तो हम वो नहीं करेंगे अभी फिलहाल। चलो अब हम आ जाते हैं ट्वेंटी फाइव पे, ट्वेंटी फिफ्थ इंस्ट्रक्शन कर रहे हैं भाई। ट्वेंटी फिफ्थ इंस्ट्रक्शन में क्या कह रहे हैं? स्टोर हंड्रेड। स्टोर हंड्रेड का क्या होता है भाई? एस टी ओ क्या चीज़ है, हम, हमें नहीं पता भाई, हम जाके देखेंगे। एस टी ओ पढ़ो मेरे साथ, चलो। S T O, store the content of accumulator at the given address. जो भी अक्यूमुलेटर में कंटेंट मौजूद है उसको गिवन एड्रेस पे जाके स्टोर कर दो। स्टोर वन हंड्रेड, तो वन हंड्रेड पे जाओ, कहाँ पे भाई हमारा कौन सा कॉलम है इनमें से वन हंड्रेड वाला, पहला वाला, तो यहाँ पे जाके अक्यूमुलेटर की जो वैल्यू उसको स्टोर कर दो। कोई मसला किसी को?
कोई इशू किसी को? पूछ लो, फिर से रिपीट करूं एक बार फिर से, डन। चलो अब वो क्या कह रहा था, ट्वेंटी फिफ्थ इंस्ट्रक्शन कर रहे थे। Twenty fifth instruction is saying store one hundred. Store one hundred क्या चीज होती है, जाके पढ़ते हैं हम लोग। स्टोर वन हंड्रेड है हमारे पास, हम्म, ये रहा store one hundred, store the content of accumulator, जो भी अक्यूमुलेटर में कंटेंट मौजूद है at the given address, at the given address, जो भी अक्यूमुलेटर में कंटेंट मौजूद है एड्रेस पे जाके स्टोर कर दो। अगर यहाँ पे हंड्रेड लिखा हुआ है तो अक्यूमुलेटर में फाइव मौजूद है, तो फाइव जो है वो हंड्रेड पे जाके स्टोर कर दो। इस तरीके से काम करना है, सही है। अभी फिलहाल हमारे अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है, सब चार्ट पे जवाब दें, हमारे अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है, इट इज थ्री। तो आप थ्री को वन हंड्रेड पे स्टोर कर दो। तो यहाँ पे हमने कॉलम नंबर देखा, यहाँ से वन हंड्रेड ये था, वन हंड्रेड वन ये था, वन हंड्रेड टू ये था, वन हंड्रेड थ्री ये था। तो हमने थ्री वन हंड्रेड पे जाके थ्री को स्टोर कर दिया, सही है। सब साथ है मेरे, कोई मसला तो नहीं किसी को यहाँ तक? जल्दी बताओ बेटा, चैट पे एक्टिव हो, चैट पे एक्टिव रहो, वरना हम बहुत टाइम लग जाएगा इसमें, वरना कोई प्रॉब्लम होगी तो डिस्कस करेंगे, नहीं होगी तो नहीं करेंगे, सही है। चलो बेहतरीन, सबको क्लियर हो गया, बेहतरीन। Let's let's move on. Ayesha clear है? राहिद सिद्दीकी साथ हो मेरे अभी तक? राहिद सिद्दीकी है भी क्लास में? हाँ है तो। राहिद बेटा क्लियर है तुम्हें? जवाब दो मुझे, सही है उसका कि अगर क्लियर है तो बताओ, नहीं है तो पूछो। चलो ट्वेंटी फिफ्थ हम लोगों ने कर लिया था, अब ट्वेंटी सिक्स की बात करते हैं। ट्वेंटी सिक्स पर आ जाओ भाई। ट्वेंटी सिक्स में क्या कह रहा है वो, L D D one zero three, one zero three पे जाओ, जो वैल्यू मौजूद है उसको लोड कर दो। लोड करो भाई, बताओ क्या लोड करूंगा अक्यूमुलेटर में? सब बताएं, सब बताएं क्या चीज लोड करनी है अक्यूमुलेटर में। सब सबका जवाब चाहिए फिर जवाब दूंगा मैं। बेहतरीन। वन जीरो थ्री में हमारे पास वैल्यू है जीरो, तो वन जीरो थ्री पे जाओ, वैल्यू जीरो को लोड कर दो, बस इतना सा काम था, सही है। चलो लेट्स मूव ऑन, आगे बढ़ते हैं। Twenty seven, twenty seven, twenty seven क्या कह रहे हैं? Increment in accumulator, I N C. I N C क्या चीज होती है जरा पढ़ते हैं जाके। आईएनसी कह रहा है रजिस्टर में वैल्यू दी हुई होगी उन्होंने, रजिस्टर बताया होगा कि आपने एसीसी में करना है या आईएक्स में करना है, सही है। तो आईएनसी रजिस्टर ऐड वन, एक वन ऐड करना है to the content of register, या तो एसीसी या तो आईएक्स। अभी मुझे बताओ वो क्या बोल रहा है, आईएनसी एसीसी बोल रहा है, अक्यूमुलेटर में इंक्रीमेंट करने को बोल रहा है या इंडेक्स रजिस्टर में? इंडेक्स रजिस्टर में बोला है या अक्यूमुलेटर में बोला है, ये बताओ।
अक्यूमुलेटर में बोला है बेहतरीन। तो अब मेरे अक्यूमुलेटर की वैल्यू क्या हो जाएगी इंक्रीमेंट करने के बाद? अभी जीरो थी, जीरो प्लस वन जीरो थी शेर यार, अब क्या हो जाएगी? सब जवाब दें, सब जवाब दें, जल्दी जल्दी तेज तेज जवाब दो बेटा, कंफ्यूजन होगी तो कोई मसला नहीं, पूछो। वन हो जाएगा, बेहतरीन, the answer is one. Increment करवा दिया मैंने one. Sir will we add all the numbers और just the previous one? Previous one बेटा, अभी जो रिसेंट अक्यूमुलेटर में वैल्यू उसकी बात होगी महादी, जो रिसेंट वैल्यू अक्यूमुलेटर में उसके अंदर इंक्रीमेंट होगा, सही है। ये पुरानी वैल्यूज हैं अक्यूमुलेटर की, ये इसको कहते हैं ट्रेस टेबल। आप हर एक एक अक्यूमुलेटर की वैल्यूज को ट्रेस करते जा रहे हो, आप मेमोरी एड्रेसेस की वैल्यूज को ट्रेस कर रहे हो, ताकि ये हम बॉक्सेस से शो कर सकें कि पहले क्या वैल्यू थी, अब क्या वैल्यू है, बाद में क्या वैल्यू होगी, इस तरीके से, सही है। चलो 27 तक कर लिया, 28 पर आ जाओ। 28 पे क्या कह रहा है? स्टोर 103, स्टोर 103, हम फिर भूल गए भाई, हम फिर जाएंगे ऊपर। Store 103, store the content of accumulator at the given address. Store 103, accumulator में क्या वैल्यू? 1। मुझे बताओ 103 की क्या वैल्यू हो जाएगी? 103 पे जाओ, वहां पे अक्यूमुलेटर की वैल्यू को स्टोर कर दो। आयशा कोई मसला तुम्हें यहाँ तक? आयशा यहाँ तक क्लियर है? राहित से देखिए यहाँ तक क्लियर है? जल्दी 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 चैट पे एक्टिव, चैट पे एक्टिव हो जाओ। चलो बेहतरीन। आयशा है भी या नहीं? Can you show store meaning again? Store meaning फिर से दिखा देते हैं। अब बास बेटा अभी इधर फोकस कर लो। चलो स्टोर का फिर से पढ़ लो। Store the content of accumulator Ayesha at the given address. जो भी अक्यूमुलेटर में कंटेंट मौजूद है उसको जो भी एड्रेस दिया गया आप लोगों को, जैसे स्टोर के साथ 103 दिया है ना, तो अक्यूमुलेटर में जो भी वैल्यू मौजूद है उसको 103 पे जाके स्टोर कर दो। समझ आई आयशा? बिल्कुल आप लोगों को ये सारी चीज़ें इंस्ट्रक्शंस की मीनिंग सब चीज़ें मिलेगी इसमें। तो हम गए 103 पे, 103 पे जाके 1 को स्टोर कर दिया हमने, क्योंकि हमारे अक्यूमुलेटर में value the last value was 1। ठीक है, चलो let's move on to 29। अच्छा जी, 29 में क्या करना है आप लोगों ने? 29 अब वो क्या कह रहे हैं? J M P twenty. J M P twenty का मतलब कि क्या होता है भाई इसका? जे एम पी ट्वेंटी का मतलब ये होता है कि अब आप जंप कर जाओ 20 पे। क्या इसमें कोई कंडीशन चेक होती है? नहीं, जरा पढ़ते हैं हम लोग, जरा अपने कंटेंट को पढ़ते हैं।
मुझे नहीं समझ आ रहा, याद नहीं आ रहा। तो हम जाके देखेंगे जेएमपी को। JMP address, jump to the given address, इतना सिंपल है। उस पर्टिकुलर एड्रेस पे जाके जंप कर जाओ, उधर तक चले जाओ। चलो लेट्स लेट्स सी दिस। अभी वो क्या कह रहा था हम लोगों से, 29 पे उसने कहा जंप 20, मतलब इंस्ट्रक्शन नंबर 20 पे चले जाओ, यहाँ पर आ जाओ वापस से। तब हम 29 से 20 पर आ गए। चलो हजम करो उसको यहाँ तक, तुम लोग हजम करो पहले, सुकून से देखो मैंने क्या किया। 29 को देखो, उसने कहा जेएमपी 20, तो इंस्ट्रक्शन नंबर 20 पे चले जाओ, एड्रेस नंबर 20 पे चले जाओ। तो मैं अब 29 से डायरेक्ट कहाँ गया, मैं 29 के बाद 30 पे जाने के बजाय मैं 20 पे चला गया। बिल्कुल, अब जब 20 पे चले गए, 20 पे क्या हो रहा है ये बताओ। बेहतरीन आयशा, बेहतरीन। 20 पे क्या हो रहा था, 20 पे क्या हो रहा था ये बताओ आयशा। 20 पे हो रहा था L D D 103। अब जो जो जवाब इसका दे रहे हैं 0, वो सब गलत जवाब दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम लोगों के 103 की वैल्यू अपडेटेड है। अब हमने 103 की value is not 0, it's now 1। तब आप बताओ जल्दी से L D D 103 का आंसर बताओ मुझे, सब सबका जवाब चाहिए। What is the value of L D D 103? Answer बताओ आयशा। अक्यूमुलेटर में क्या चीज स्टोर करूं मैं आयशा? वन, वन स्टोर होगा। क्यों? 103 की वैल्यू हमने चेंज कर दी है, यस या नो? अब ये पहले 0 थी, अब 1 हो चुकी है। यहां से देखो 103 की वैल्यू वाज नाउ 1। समझ आई ये चीज आयशा? चलो बेहतरीन। तो अब मुझे फिर से बताओ, एल, अभी मैं क्या स्टोर करूंगा बताओ, क्या चीज स्टोर करूंगा अक्यूमुलेटर में आयशा? L D D 103 क्या वैल्यू आनी चाहिए? 1। बेहतरीन है। अच्छा बिल्कुल ऐसे ही अब्दुल्ला इमरान, पहले आप 29 लिखोगे, मतलब जंप का इंस्ट्रक्शन लिखी, फिर उसके बाद आपने 20 पर आ गए, जिस, जिस पर्टिकुलर एड्रेस पे वो लेके जाना चाह रहा था, तो मैंने 20 लिख दिया, सिंपल। चलो अब 20 के बाद क्या आता है ये बताओ, 21 आता है। अब 21 बताओ, फिर से कंपेयर करो मेरे साथ, कंपेयर करो। C M P 101, C M P 101 मतलब 101 पे क्या वैल्यू है? इट इज 2। 2 को कंपेयर करना है किसके साथ? 1 के साथ कंपेयर करना है, जो भी अक्यूमुलेटर में वैल्यू होती है। Is it still false? Yes या no? Is it still false? False है। अगर फॉल्स है तो फॉल्स लिखो, फॉल्स है तो फॉल्स लिखो।
अभी भी हमारा कंपेयर फॉल्स हो गया। चलो तो ट्वेंटी वन पे हम कुछ भी नहीं करेंगे। अब हम चले जाते हैं ट्वेंटी टू पे। जेपीई अगर कंडीशन ट्रू होती है तो जंप करना है, अगर कंडीशन फॉल्स हो गई तो जंप नहीं करना है, इसको इग्नोर कर देंगे। यहाँ तक सब साथ है मेरे? चलो बेहतरीन। तो ट्वेंटी टू पे भी हम कुछ नहीं करेंगे। फिर हम चले जाएंगे ट्वेंटी थ्री पे। अब ट्वेंटी थ्री पे क्या करने को कह रहा है वो बताओ सब। एल डी डी वन हंड्रेड करो, देख लेना बहुत गौर से, वैल्यूज अपडेटेड हैं, वैल्यूज अपडेटेड हैं। महादी, आयशा बेहतरीन, सही है, वैल्यूज अपडेटेड हैं, इस चीज़ को ध्यान रखो। अच्छा एल डी डी वन हंड्रेड सब जवाब दें। द आंसर इज थ्री, बेहतरीन। एल डी डी वन हंड्रेड का आंसर वाज अपडेट हो गई थी तो वैल्यू थ्री हो चुकी है, बेहतरीन। चलो let's move on. Add one zero one, one zero one पे क्या वैल्यू है? वन जीरो वन पे क्या वैल्यू है? अब वो कह रहा है ऐड वन जीरो वन, पहले जाके चेक करो वन जीरो वन पे क्या वैल्यू है, इट्स स्टिल टू, तो टू प्लस दी अक्यूमुलेटर की वैल्यू, तो two plus three will give you five. तो अपने अक्यूमुलेटर की वैल्यू को लिख दो ट्वेंटी फोर पे जाके फाइव। इतना सिंपल काम। सो जब तक same reason true we will repeat, बिल्कुल ऐसे ही है अबीरा, बेहतरीन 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 बेहतरीन, सही। इट्स अ पैटर्न, एक पैटर्न है इसका। चलो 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 आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी फोर तक कर लिया था, आप ट्वेंटी फाइव पर आ जाओ मेरे साथ, ट्वेंटी फाइव पर आ जाओ मेरे साथ। स्टोर वन हंड्रेड क्या करेंगे? ट्वेंटी फाइव बताओ भाई। नहीं बेटा अब्दुल्ला इमरान, दैट्स इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट पे वन ऐड होता है। अभी वो ऐड बोल रहा था वन जीरो वन पे जाओ, वन जीरो वन पे जाने के बाद जो वैल्यू उसको ऐड करोगे। हंड्रेड पे फाइव स्टोर कर दूंगा, ठीक है। ट्वेंटी फाइव पे क्या करने को बोल रहा है वो? स्टोर हंड्रेड, तो अक्यूमुलेटर की वैल्यू जाके देखो और वहां पे जाके मैं भी बेहतरीन बेहतरीन, तो वन हंड्रेड पे जाके मैं क्या स्टोर कर दूंगा? फाइव। आयशा कोई मसला यहाँ तक, कोई इशू? क्या चीज समझ नहीं आई? ट्वेंटी फिफ्थ वाला समझ नहीं आया? चलो फिर से देखो, ट्वेंटी फिफ्थ वाला देखो, S T O one hundred, accumulator में क्या वैल्यू है अभी फिलहाल ये बताओ अब्दुल्ला इमरान, अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू? फाइव। स्टोर चल के पढ़ते हैं, एस टी ओ पढ़ते हैं चल के। एस टी ओ में क्या कह रहा है? Store address, store the content of accumulator, जो भी अक्यूमुलेटर का कंटेंट है एट द गिवन एड्रेस, उस गिवन एड्रेस पे जाके स्टोर कर दो। इतना सिंपल काम। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो हमारे पास फाइव वैल्यू थी अक्यूमुलेटर में और उन्होंने कहा वन हंड्रेड, तो वन हंड्रेड पे जाओ, ये रहा वन हंड्रेड का कॉलम, यहाँ पे जाके इसको स्टोर कर दो, विच इज फाइव, हंड्रेड पे स्टोर कर देंगे फाइव, बेहतरीन।
Clear Abdullah, Ayesha clear है यहाँ तक? जल्दी बेटा चैट पे जवाब। बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन। Let's move on, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। L D D one zero three तुम लोग करो, बताओ जल्दी से जवाब दो। वैल्यूज अपडेटेड हैं, सब चीज़ों का ध्यान रखना है, वैल्यूज अपडेटेड है। L D D one zero three सब जवाब दो। L D D one zero three accumulator के अंदर वन जीरो थ्री की वैल्यू विच इज वन लोड कर दो। ये रही वैल्यू हमारी वन जीरो थ्री की। चलो आगे बढ़ते हैं। Increment I N C A C C, accumulator के अंदर इंक्रीमेंट करवाओ। अक्यूमुलेटर की क्या वैल्यू हो जाएगी मेरी? I N C A C C, मतलब अक्यूमुलेटर के अंदर वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दो। वन टू वन थ्री अब टू हो गई। S T O one zero three store कर दो वन जीरो थ्री में, तो वन जीरो थ्री पे चलते हैं। ट्वेंटी एट्थ इंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, वन जीरो थ्री पे चलते हैं। ये रही वन जीरो थ्री और यहाँ पे क्या चीज़ स्टोर कर दूंगा? टू स्टोर हो जाएगा। सब साथ है मेरे? अब्दुल्ला इमरान, वैल्यू टू थी, सही है। चलो बेहतरीन। ट्वेंटी नाइन पे चलते हैं। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन पे क्या करने को कह रहा है? जंप ट्वेंटी, ट्वेंटी पे चले जाओ, तो ट्वेंटी नाइन की रो खाली रहेगी, ट्वेंटी पे चले जाते हैं। ट्वेंटी पर आ गए भाई हम लोग। L D D one zero three बताओ क्या वैल्यू लिखूं? L D D one zero three, L D D one zero three, तो L D D one zero three twenty पे वन जीरो थ्री की value is two, updated value is two, बेहतरीन। ट्वेंटी वन पे चलते हैं। C M P one zero one, one zero one की वैल्यू इज स्टिल टू, तो two is equal to the value of accumulator which is A C C से कंपेयर करो तो two is equal to two. क्या हमारी कंपैरिजन की कंडीशन ट्रू हो गई? कंपैरिजन की कंडीशन ट्रू हुई सबकी, बेहतरीन। आगे बढ़ते हैं, तो ट्वेंटी वन को हम ऐसी एम्प्टी रहने देंगे, खाली रहने देते हैं। ट्वेंटी टू पे चलते हैं। अभी एक मिनट रुको आयशा, अभी बात करते हैं इसके बारे में। अच्छा, जब हमारी कंडीशन ट्रू हो गई, ये बताओ आयशा, यहाँ तक बताओ, यहाँ तक कंडीशन ट्रू है हमारी, सीएमपी कंडीशन ट्रू हो गई? आयशा पहले यहाँ पे फोकस करो।
देखो हो गई ना बेहतरीन। अच्छा अब 22 पे चलते हैं। अब 22 पर आ गए हम लोग। 22 में क्या कह रहा है वो? जेपीई 30, जेपीई पढ़ते हैं फिर से चल के। जेपीई में क्या कह रहा है? फॉलोइंग अ कंपेयर इंस्ट्रक्शन, अगर कंपैरिजन ट्रू हो जाए, if the compare was true, हमारा बिल्कुल कंपेयर ट्रू था, तो क्या करना? जंप कर देना। कहाँ पे? एड्रेस के ऊपर। कौन सा एड्रेस दिया हुआ है ये बताओ आयशा? 30, तो हम एड्रेस 30 पे जंप कर देंगे। क्यों करेंगे? क्यों करेंगे? क्योंकि कंपैरिजन ट्रू था हमारा। तो जैसे ही 30 पर आए, 30 पे एंड हो गया हमारा प्रोग्राम, तो बस that's it, final, done with it. ये है पूरा Assembly language का एक सवाल आप लोगों का। बिल्कुल 30 जो है वो एंड है ना बेटा, कुछ भी नहीं करना आपने, बस एंड मतलब एंड, खत्म। Return control to the operating system. अब आप लोग जो है कुछ भी कंट्रोल नहीं कर रहे, अब that's it. जितनी Programming करनी थी, जितना प्रोग्राम को रन करना था वो आपने रन कर लिया, that's it. ठीक है जी बेटे। इसमें अब्दुल्ला इमरान, इसकी जो वो है ना, जो तुम पूछना चाह रहे हो कि इसमें हम कर क्या रहे हैं, it's basically this is related to आप लोगों की मेमोरी एड्रेसेस जो होते हैं वो सेंसर से भी रिलेटेड रिलेट कर सकते हैं। एम्बेडेड सिस्टम्स होते हैं, embedded system are basically something, जैसे तुम लोगों की वो होती है ना जो वॉशिंग मशीन के अंदर छोटी छोटी एल सी डीज लगी हुई होती हैं, वो सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हम ये सब काम करते हैं कि उनकी वैल्यूज 3 हो जाएं या कोई किसी चीज़ को चेक करना है, किसी चीज़ को कंपेयर करना है, तो अलग अलग रीजन हैं इसमें। कोई उन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया हुआ कि ये चीज़ कर क्या रही है, ये बस बेसिक आपको Assembly language सॉल्व करवा रहे थे। सही है। लेकिन मैं तुम्हें वैसे रैंडमली समझा रहा हूँ कि इससे बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हो, लाइक सेंसर्स को कंट्रोल करना है, एक्चुएटर्स को कंट्रोल करना है। एक्चुएटर्स क्या होते हैं? फॉर एग्जाम्पल वो लोग तो वो वैसे तो हम लोग मॉनिटरिंग कंट्रोल सिस्टम में पढ़ लोगे तो उसकी टेंशन नहीं। एक्चुएटर is basically जब आपके सेंसर्स की कोई कंडीशन मीट हो जाती है ना, जैसे हमने रिमोट से बटन ऑन करना है, इस तरीके से समझ लो अभी फिलहाल कि मेरे जैसे टेम्परेचर जो है वो एक पर्टिकुलर लेवल तक रीच करेगा तो मेरा बटन ऑन हो जाए। तो ये सारी चीज़ें आप इनसे Assembly language से कंट्रोल करते हो। सही है। चलो चलिए, क्वेश्चन कितने मार्क्स का होता है बेटा? ये होता है छः मार्क्स का, छः से आठ मार्क्स का सवाल होते हैं, छः से आठ मार्क्स। अभी जो हम नेक्स्ट सवाल देखेंगे ना वो आठ मार्क का सवाल देखेंगे। चलो let's let's start with another question. ऐसे ही मेरे सबने साथ देना है, इसी तरीके से हम क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे जिस तरीके से अभी हमने अटेम्प्ट किया, सबने मिलके। एक और सवाल देखते हैं। चलो let's start with this question.
बिल्कुल ये सेकंड क्वेश्चन है बेटा, ये हम दूसरा सवाल सॉल्व कर रहे हैं। लेकिन आज के जो है राहिद बेटा यहाँ तक क्लियर है ना तुम, तुम्हें है राहिद यहाँ तक क्लियर है? किसी को कोई प्रॉब्लम अभी तक जो हमने चीजें की? किसी को? आयशा तुम्हें यहाँ तक क्लियर है? चलो बेहतरीन। Let's start with another question. I think this is the one, right? हम्म, चलो लेट्स स्टार्ट। अच्छा पहले जरा इंस्ट्रक्शंस को देखते हैं। इसमें जो है आप लोगों का थोड़ा और चीजें होंगी, थोड़ा और डिफिकल्ट क्वेश्चन है। मैं इसको जरा सेट कर दूं तुम लोगों के लिए ताकि ये तुम लोगों को विजिबल हो जाए। ये असल में स्क्रीनशॉट्स जो हैं वो फिर बहुत ज़्यादा चीज़ों को ना वो कर देते हैं। Let me fix this. Uh, this is, एक मिनट देना, मैं ज़रा थोड़ा सा इसको साफ कर दूं तुम लोगों के लिए, साइड बाय साइड कर दूं। हम्म, साइड बाय साइड कर दूं तुम लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर है इस तरीके से। चल नोट्स में तो ऊपर नीचे है। अच्छा हाँ चलो ये अच्छा आइडिया है, चलो ठीक है बेहतरीन, इस तरीके से सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन फिर भी मैं इसको ज़रा तुम लोगों के लिए विजिबल हो जाए थोड़ा, एक मिनट बस देना मुझे। This is 65, 67, 69. This was, एक second, let me confirm. हाँ दो दफा है। This is 68. हाँ हाँ मैं एक मिनट बस सही हो जाए एक दफा। This is 33 and this is 0. सही है, चलो let's start.
चलो जी, अब सबका फोकस चाहिए, सब साथ सॉल्व करेंगे इसको भी, जिस तरीके से अभी हमने पुराना, ये आठ मार्क का सवाल है बाय the way. चलो let's start. अच्छा जी, सब साथ सॉल्व करेंगे, सबका फोकस चाहिए मुझे। सबसे पहला एल डी एम, मैं एक काम करता हूँ, let me bring this down as well, ताकि इतना ऊपर ना जाना पड़े हम लोगों को। बहुत खूबसूरती से काम हो रहा है यहाँ पे, बिल्कुल भी गंदगी नहीं हुई भी। Let's delete this. Let's delete this as well. Delete this as well. अच्छा, इसके जो नोट्स है ना वो आप लोगों को मिल जाएंगे, उसकी टेंशन मत लेना भाई। इसको भी हटा देते हैं। चलो अब हम लोग ये वाला सवाल सॉल्व करते हैं। चलो भाई बिस्मिल्लाह। L D M hashtag zero, L D M hashtag zero का क्या मतलब होता है? जल्दी से भूल गए भाई हम लोग। हम गए एल डी एम के ऊपर, hashtag N immediate addressing. Immediate addressing क्या होती थी? बस लोड कर दो, कुछ ना देखो, load the number N to accumulator. तो एल डी एम जीरो में मेरे अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू आ जानी चाहिए, सब बताएं। मेरे अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू आ जाएगी? The answer is zero. मैंने यहाँ पे अक्यूमुलेटर में वैल्यू जीरो कर दी, ऑलरेडी हुई भी थी हमारे लिए। चलो ये हो गई value zero. Let's move on to twenty one, instruction number twenty one. Sir इसके कितने क्वेश्चन आते हैं पेपर में? बेटा कुछ पता नहीं, मैं, मैं इन सब चीज़ों का जवाब नहीं देता क्योंकि कुछ पता नहीं। अभी रिसेंट पास पेपर में इसका सवाल आया ही नहीं, जो बिल्कुल रिसेंट पेपर हुआ है। सही है। तो वैसे तो हर साल आता था पेपर, इस हर साल में सवाल आता था नाइन सिक्स जीरो एट में। एकदम से जो है रिसेंट जो पेपर है ना उसमें उन्होंने एक सवाल इसका नहीं दिया। थ्योरेटिकल पूछा था इसका। बिल्कुल ऐसे ही बेटा, बहुत सुकून से करना है इसको, बहुत सुकून से करना है। चलो ट्वेंटी वन पर आ जाओ। स्टोर थ्री हंड्रेड, मतलब स्टोर थ्री हंड्रेड क्या करेंगे बताओ? सबका जवाब चाहिए। स्टोर थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड पे जाएं और जो अक्यूमुलेटर में वैल्यू है उसको स्टोर कर दें। यहाँ पे हमने वैल्यू जीरो स्टोर कर दी, सही है। Store the value of accumulator in three hundred कर दिया भाई। अब वो क्या कह रहा है, C M P hashtag zero. अब यहाँ पे जो है एड्रेस दिया हुआ है या वैल्यू है, ये बताओ। C M P hashtag zero is it value या एड्रेस? बेटा सब चैट पे एक्टिव हो जाओ जल्दी से, और मुझे बोलना ना पड़े आप लोगों को। जल्दी जल्दी चैट पे एक्टिव हो सब। C M P hashtag zero, Is it address और value? CMP hashtag, hashtag, hashtag is value, it's not address, it is value. Confuse हो गए हो, जाके ऊपर पढ़ लो, कोई मसला नहीं। CMP hashtag n, compare the content of accumulator with the number n, इतना सिंपल है। चलो जीरो को कंपेयर करो अक्यूमुलेटर में, अक्यूमुलेटर में वैल्यू जीरो थी, यहाँ पे भी जीरो है, तो सीएमपी की कंडीशन क्या हो गई है? ट्रू। ठीक है जी, सीएमपी की कंडीशन क्या हो गई है? ट्रू। आगे बढ़ते हैं, JPE 28, JPE 28, JPE 28 का क्या मतलब होता है? 22 तक हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने कंपेयर करवाया। फिर 23 में क्या करने को बोल रहा है वो आप लोगों से? हाँ मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बेटा। हाँ अब बताओ 23 में क्या करने को बोल रहा है वो आप लोगों से? जंप करने को बोल रहा है। और जेपीई क्या होता था, जल्दी से पढ़ते हैं, जेपीई पढ़ो मेरे साथ। If true then jump, if true then jump. तो हमारे पास बिल्कुल कंडीशन ट्रू थी, यस या नो? कंडीशन ट्रू थी, यस या नो, ये बताओ। कंडीशन ट्रू थी, बिल्कुल कंडीशन ट्रू थी सीएमपी की। तो 23 में हम लोग क्या करेंगे, जंप करेंगे। कहाँ पे जंप करने को बोल रहा है, देख के बताओ भाई, कहाँ जंप करने को बोल रहा है? बिल्कुल जंप करेंगे, कहाँ पे जंप करेंगे? 28 पे जंप करेंगे। तो हमने 23 के बाद यहाँ पे 28 लिख दिया। अच्छा आयशा बेटा, यहाँ तक कोई इश्यू तुम्हें? जल्दी जल्दी चैट पे जवाब दो, टाइम ज़ाया नहीं करना है, जल्दी। चलो बेहतरीन, 28 तक हम, हमने जंप कर लिया 28 पे। चलो अब 28 पे क्या चीज़ है भाई, देखो मेरे साथ। L D X one hundred, L D X one hundred. थोड़ा बहुत यहाँ पे याद आ रहा होगा तुम लोगों को, दिस इज इंडेक्स्ड एड्रेसिंग। भूल गए हो, कोई मसला नहीं, चलते हैं ऊपर। L D X address, indexed addressing, form the address, अपना एड्रेस बनाओ, इनिशियल एड्रेस दिया हुआ होगा। फ्रॉम एड्रेस प्लस जो भी एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है, this is initial address, plus the content of the index register, जो इंडेक्स रजिस्टर का कंटेंट है उसको ऐड कर दो। किसके साथ ऐड कर दो? जो भी एड्रेस तुम्हें यहाँ दिया हुआ है, ताकि एक नया, एक न्यू तुम लोगों का एड्रेस बने, उस एड्रेस पे जाके वैल्यू जो है उसको उठा लो। चलो करके देखते हैं। L D X hundred, this is your initial address, hundred plus I X की वैल्यू, आई एक्स की वैल्यू क्या है, चलते हैं अपने डायग्राम में जाके देखते हैं। सब मुझे आई एक्स की वैल्यू बताएं, सब मुझे आई एक्स की वैल्यू बताएं, जल्दी जल्दी सब, सब आई एक्स की वैल्यू बताओ। It is zero. अब जीरो है तो हम क्या करेंगे, one hundred plus zero, new address is one hundred. One hundred पे जाओ, वैल्यू बताओ, इधर से देखा करो, वन हंड्रेड पे जाओ, वैल्यू बताओ।
वन हंड्रेड पे जाओ और वैल्यू बताओ, विच इज सिक्सटी फाइव। तो हमने यहाँ पे जाके सिक्सटी फाइव को लोड कर दिया इन अक्यूमुलेटर। चलो ट्वेंटी एट हो चुका है, ट्वेंटी नाइन पे चलते हैं। अब हम आ गए ट्वेंटी नाइन पे। ट्वेंटी नाइन सर हमने एड्रेस को प्लस नहीं करना, करा ना बेटा, बेटा यहाँ पे देखो एल डी एक्स हंड्रेड था ना, उसको इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू को ऐड कर दो। हंड्रेड के अंदर क्या ऐड किया, इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू वो जीरो, तो plus zero hundred final value, ये न्यू एड्रेस है आप लोगों का। हाँ ना बेटा, एल डी एक्स से एड्रेस को देखा जाता है, तो आप सिक्सटी फाइव को उठाओगे, अक्यूमुलेटर में लोड कर दोगे। एड्रेसिंग का तरीका है ना, सही है सर। एल डी एक्स बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। एल डी एक्स पे एड्रेस दिया हुआ होगा, ये इनिशियल एड्रेस है, प्लस इंडेक्स की वैल्यू देन न्यू एड, बिल्कुल ऐसे ही है। बे-, बेहतरीन वादी। आप लोगों को इनिशियल एड्रेस दिया हुआ है, इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू वो जीरो ऐड करो, न्यू एड्रेस बनाओ, उस न्यू एड्रेस पे जाओ, वैल्यू को उठाओ, अक्यूमुलेटर में लोड कर दो। ये पूरी कहानी है। चलो लेट्स, लेट्स मूव ऑन, आगे बढ़ते हैं चीज़ों को लेके। अच्छा ट्वेंटी नाइन पर आ जाएं। ट्वेंटी नाइन पे वो कह रहा है आउट, एडिशन एड्रेस की होगी ना, बिल्कुल ऐसे ही एड्रेस की एडिशन है ना। ये देखो हंड्रेड था ना, L D x one hundred था, ये पढ़ो यहाँ पे एल डी एक्स वन हंड्रेड था, तो हंड्रेड प्लस आई एक्स एड्रेस की एडिशन है, एड्रेस के अंदर इंडेक्स रजिस्टर को ऐड करना है, ठीक है। चलो अब आ जाओ जल्दी से ट्वेंटी नाइन पे। ट्वेंटी नाइन पे क्या करने को बोल रहा है वो, आउट। आउट क्या होता था भाई मुझे नहीं पता, चलते हैं। आउट पे कह रहा है output to the screen, screen पे आउटपुट कर दो, क्या चीज, the character whose ASCII value is stored in accumulator. Accumulator में क्या वैल्यू स्टोर हुई है, सब बताएं जल्दी से, अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू स्टोर हुई है। अक्यूमुलेटर में वैल्यू इज सिक्सटी फाइव। जरा एएससीआई टेबल को देखो जाके, आउटपुट बोल रहा है तो सिक्सटी फाइव की क्या वैल्यू है, ए, आउटपुट कर दो, आउटपुट कर दिया आउटपुट के कॉलम में हमने। चलो इसको हजम करो पहले तुम लोग, मैं आगे नहीं बढ़ रहा, पहले इसको हजम करो जल्दी से। देखो हुसैन, हुसैन फिर से देखो, अभी मुझे बताओ ट्वेंटी एट तक अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू हुसैन, सिक्सटी फाइव अब वो कह रहा है ट्वेंटी नाइन पर आ जाओ मेरे साथ। ट्वेंटी नाइन पे क्या करने को बोल रहा है? आउट जो भी अक्यूमुलेटर में वैल्यू है ना, उसकी ए एस की वर्जन को आउटपुट कर दो। ये रही ए एस की टेबल स्क्रीन पे आउटपुट कर दो, ये रहा आउटपुट का कॉलम सही है? तो 65 की क्या वैल्यू होती है? देख के बताओ 65 जो है करेक्टर क्या है? कैपिटल ए बेटा capital A it's not small A small A is 97 तो आउटपुट के कॉलम में जाओ और वहाँ जाके कैपिटल ए लिख दो। ये लिख दिया मैंने कैपिटल ए आउटपुट कर दिया। क्लियर हुआ हुसैन? आयशा बेटा यहाँ तक क्लियर है? जल्दी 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 जवाब दो। चलो बेहतरीन लेट्स मूव ऑन आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी नाइन तक हो गया। ट्वेंटी नाइन के बाद हम लोगों ने करना है thirty L D D three hundred L D D three hundred करो बेटा, खुद करो। बिल्कुल गिवन होगा, नहीं भी गिवन हो तो आपको पता होना चाहिए सिक्सटी फाइव की वैल्यू ए होती है नाइन्टी सेवन की वैल्यू स्मॉल ए होती है। बस ये दो याद कर लो, बाकी इजीली सिक्सटी सिक्स बोलूँ तो प्लस वन करके बी बोल देना इस तरीके से। चलो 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 थर्टी करो। तुम लोग जवाब दो इसका। L D D three hundred L D D three hundred बेटा वैल्यू है, आयशा, हमने अपडेट की थी, गौर से देखा। ज़ीरो तो हम यहाँ पे थ्री एल डी डी का मतलब होता है डायरेक्ट एड्रेसिंग। डायरेक्ट एड्रेसिंग मतलब आप जाओ थ्री हंड्रेड पे, थ्री हंड्रेड पे जाके जो वैल्यू है उसको उठा लो, उसको उठा के लोड कर दो। ये हमने लोड कर दी थर्टी पे। I N C A C C, I N C A C C increment करवाना है, किसमें इंक्रीमेंट करवाना है? अक्यूमुलेटर में इंक्रीमेंट करवाना है। तो अक्यूमुलेटर में इंक्रीमेंट करवाओ मेरे साथ थर्टी वन पे। जीरो के बाद क्या हो जाएगा भाई? प्लस वन कर दो। जीरो के बाद क्या वैल्यू हो जाएगी? प्लस वन कर दो, वन हो जाएगी। बेहतरीन हो गया भाई। स्टोर करने को बोल रहा है, कहाँ पे स्टोर करने को बोल रहा है? थर्टी टू में। बताओ जल्दी से, किस एड्रेस पे स्टोर करना है मैंने? Store three hundred, S T O three hundred. क्या चीज स्टोर करनी है अब ये बताओ, क्या चीज स्टोर करनी है? अक्यूमुलेटर की वैल्यू विच इज वन. तो हम थ्री हंड्रेड पे चलते हैं, ये रही थ्री हंड्रेड और यहाँ पे हमने वन स्टोर कर दिया। सिंपल, अक्यूमुलेटर की वैल्यू स्टोर हो गई। चलो बेहतरीन हो गया। चलो थर्टी थ्री पे चलते हैं। इंक्रीमेंट आई एक्स, अब इंक्रीमेंट करवाना है, किसमें इंक्रीमेंट करवाना है? इंडेक्स रजिस्टर में इंक्रीमेंट करवाना है। अब बताओ कहाँ पे इंक्रीमेंट करूँ मैं, क्या वैल्यू हो जाएगी?
इंक्रीमेंट करवाना है लेकिन इंडेक्स रजिस्टर में करवाना है, तो आई एक्स पे जाके वन कर दूंगा। पहले जीरो थी, अब वन हो जाएगी। ये हो गई वन। इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू को, का कॉलम देखो, फॉलो करो, वन कर दो, सिंपल, वन हो जाएगा आई एक्स कॉलम में। बेहतरीन हुसैन, बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन। Let's let's move on. Thirty three हो गया, थर्टी फोर पे चलते हैं, थर्टी फोर पे चलते हैं हम यहाँ पे। C M P hashtag two, C M P hashtag two, one को कंपेयर करो, किसके साथ कंपेयर करना है? अक्यूमुलेटर में वैल्यू क्या है ये बताओ सब। वन को कंपेयर करो ए सी सी की वैल्यू से, ओ सॉरी टू को कंपेयर करो, my bad. C M P hashtag two बोला है उन्होंने, तो टू को कंपेयर करना है ए सी सी की वैल्यू से। चलो बताओ अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है, सब बताएं। अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू है? It is one. तो क्या टू बराबर है वन के? कंडीशन फॉल्स हो गई हमारी, कंडीशन फॉल्स, कंडीशन फॉल्स हो गई। बस ये दिमाग में रखो कि कंडीशन फॉल्स हो चुकी है हमारी थर्टी फोर के ऊपर। चलो बेहतरीन। अच्छा जी, थर्टी फोर पे हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई। अब चलते हैं थर्टी फाइव पे, तो इसके अंदर कुछ चेंजेस नहीं करेंगे, अब थर्टी फाइव पे चलते हैं। अब वो कह रहे हैं J P N hashtag, J P N twenty two. अब ये कुछ नई चीज आई है हमारे लिए, J P N twenty two. J P N क्या है हमें नहीं पता भाई, हम चलते हैं ऊपर। J P N address, follow a comparison, following a compare, compare instruction, मतलब कंपेयर की इंस्ट्रक्शन पहले आएगी फिर आएगी ये जेपीएन की instruction. Jump to address if the compare was false, अगर if false then jump, ये ऑपोजिट है जेपीई के, if false then jump. चलो क्या हमें जंप करनी है, यस या no? If false then jump, क्या हमें जंप करनी है? बिल्कुल जंप करनी है। क्यों? क्योंकि हमारा कंपैरिजन फॉल्स हो गया था इससे पहले वाला। जब ये कंपेयर फॉल्स हो गया तो yes you are suppose to jump, आपने जंप करनी है। कहाँ पे जंप करनी है? ट्वेंटी टू पे जंप करनी है। तो हम थर्टी फाइव से कहाँ चले जाएंगे? हम ट्वेंटी टू पे चले जाएंगे। ठीक है जी, हम ट्वेंटी टू तक चले गए। अब वापस चलते हैं ऊपर, ट्वेंटी टू पर आ गए भाई हम। चलो भाई थर्टी फाइव से ट्वेंटी टू कंपेयर करो, फिर से एक और कंपेयर की instruction, C M P hashtag zero, C M P hashtag zero, zero को कंपेयर करना है किसके साथ? अक्यूमुलेटर की वैल्यू के साथ। करो भाई, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो। क्या फॉल्स हो गई कंडीशन? बिल्कुल फॉल्स हो गई कंडीशन। चलो फॉल्स हो गई, ट्वेंटी थ्री पे चलें।
सही है। 23 को हम लोग एक काम करते हैं। अच्छा अगर कन, हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई, क्या मैं 23 पे जाऊं? ये बताओ, अगर हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई क्या हम 23 को परफॉर्म करेंगे? बेटा गौर से सुनो महादी, हमारी कंडीशन ही फॉल्स हो गई, क्या हम जेपीई करेंगे? यस या नो? सब जवाब दें, सब जवाब दें। हमारे जेपीई क्या कहता था कि अगर ट्रू होगी तो मैं जंप करूंगा, तो ये तो फॉल्स हो गई। अब जब फॉल्स हो गई तो हम जेपीई करेंगे ही नहीं, तो हम किस पे चले जाएंगे? 22 के बाद हमें कौन सी इंस्ट्रक्शन करनी है? 22 के बाद कौन सी इंस्ट्रक्शन करनी है? 24। तो अब 24 से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि कम, हमारा कंपैरिजन ही फॉल्स हो गया, तो हम 23 नहीं करेंगे, 24 से स्टार्ट करेंगे। 24 करो बेटा मेरे साथ। L D X one hundred नहीं मादी, हम नहीं लिखेंगे 23, सही। 24 से स्टार्ट करेंगे ना अब हम, 23 करना ही नहीं है हमें। आयशा बेटा, क्योंकि हमारा कंपेयर फॉल्स हो गया था तो हमने 23 को स्किप कर दिया, क्योंकि हम जंप कर ही नहीं सकते। जब हम जंप कर सकेंगे तो हम यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। अभी क्योंकि हम जंप कर ही नहीं सकते हैं तो उसका कोई फायदा ही नहीं है, सही है। चलो 24 पर आ जाओ। इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा महादी, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप लोगों की जो ग्रेडिंग होती है ना वो आउटपुट को देख के होगी, तो कोशिश करो, क्योंकि हमें बॉक्सेस को भी देखना होता है, बॉक्सेस कम ना पड़ जाएं, तो इससे कोई मार्क्स नहीं कटेंगे आप लोगों के। अगर आप यहाँ पे इंस्ट्रक्शन एड्रेस स्किप कर दो उसका 23 का, तो कोई मसले की बात नहीं है, सही है। 23 लिख लो, 24 लिख लो, कोई इशू नहीं। अगर मैं यहाँ लिखना चाहूँ लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा शायद यार, सही है। लिखो या ना लिखो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसकी जो ग्रेडिंग होगी ना वो आपके आउटपुट्स को देख के होगी, वो हाईलाइट करते हैं मार्क्स को। चलो 24 पर आ जाओ। अब 24 पर आ जाओ। 24 पे क्या कह रहे हैं वो करने को? L D X hundred, L D X hundred, L D X hundred करते हैं मेरे साथ, जल्दी से सब करें। एल डी एक्स हंड्रेड, तो मतलब 100 is your initial plus your index register की वैल्यू विच इज 1, तो 101 is your new address. 101 पे क्या वैल्यू है बेटा? आयशा, आयशा तुम वैल्यूज को देख नहीं रही हो कि ये अपडेट हो रही हैं, सही है, दे आर गेटिंग अपडेटेड, तो इस सब चीज़ों को बहुत गौर से देखना है। चलो बताओ भाई अब जल्दी से। इट इज 67 अब्दुल समद, सही है जी, सिक्सटी सेवन है ये। चलो अब सिक्सटी सेवन को लोड कर दो। नहीं मोहम्मद सुबहान, नहीं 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 मोहम्मद सुबहान, गौर से देखो चीज़ों को। एल डी एक्स का मतलब क्या होता है? एल डी एक्स का मतलब होता है इंडेक्स्ड एड्रेसिंग। इंडेक्स्ड एड्रेसिंग ये आपको इनिशियल एड्रेस देता है। आपने एड्रेस के अंदर इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू को ऐड करना है। तो बताओ हंड्रेड के अंदर क्या ऐड करोगे? इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू बताओ मोहम्मद सुबहान। वन, तो वन ऐड कर दो, वन हंड्रेड एंड वन हो गया। ये आपका न्यू एड्रेस है। इस एड्रेस पे जाओ और जो वैल्यू पड़ी है उसको उठा लो। वन जीरो वन पे क्या वैल्यू है? वन जीरो वन पे क्या वैल्यू है? सिक्सटी सेवन। सब साथ है मेरे यहाँ तक? तो सिक्सटी सेवन में यहाँ पे अपने अक्यूमुलेटर में वैल्यू को लोड कर दूंगा। चलो एल डी एक्स यहाँ तक हो गया हमारा, ट्वेंटी फोर तक। ट्वेंटी फिफ्थ पर आ जाओ, ट्वेंटी फिफ्थ पर आ जाओ। चलो भाई ट्वेंटी फिफ्थ करते हैं, मेरे साथ करो। Add three zero one, A D D three zero one, add three zero one मतलब थ्री जीरो वन पे जाओ, वहां से वैल्यू उठाओ और उसको ऐड कर दो। किसके अंदर ऐड करना है? अक्यूमुलेटर में जो वैल्यू है। करो बेटा। ऐड थ्री जीरो वन का मतलब क्या है? Add three zero one, three zero one पे जाओ, थ्री जीरो वन पर आ गए हम लोग। वैल्यू को उठाया which was thirty three plus the value of accumulator, thirty three plus sixty seven, sixty seven में से हमने यहाँ पे थ्री ले लिया तो that seventy, seventy plus thirty will give you one hundred. सही है जी। तो वन हंड्रेड पे जाके हमने यहाँ पे वैल्यू लिख दी वन हंड्रेड। कोई मसला किसी को? सही है, सब साथ है मेरे, कोई इश्यू तो नहीं? बस सिर्फ ऐड थ्री जीरो वन किया मैंने। चलो बेहतरीन हो गया। चलो लेट्स मूव ऑन। अब ट्वेंटी सिक्स पर आ जाओ। ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स पे क्या कह रहा है? आउट। ट्वेंटी सिक्स पे आउट कर दो। आउट क्या करोगे बताओ बेटा, आप खुद बताओ, मैं नहीं बता रहा। हंड्रेड की वैल्यू क्या है बेटा? अब्दुल्ला इमरान, अब्दुल्ला इमरान बेटा वैल्यू हंड्रेड है। एक्यूमुलेटर में वैल्यू देखो क्या है, हंड्रेड। तो हंड्रेड पे क्या वैल्यू है? कैरेक्टर में जाके देखो हमारे डी, तो स्मॉल डी आउट आउटपुट कर दो, ये रहा भाई स्मॉल डी। सही जी, ये हो गया ट्वेंटी सिक्स। अब चलते हैं ट्वेंटी सेवन पे। ट्वेंटी सेवन, चलो ट्वेंटी सेवन पे क्या कह रहा है भाई वो आप लोगों से? ट्वेंटी सेवन पे कह रहे हैं जंप थर्टी। तो अब हमने यहाँ पे जो है ट्वेंटी सेवन पे गए जंप थर्टी, हमें जंप करनी है तो हम थर्टी पर आ गए। अब थर्टी पे लिखेंगे भाई, हम थर्टी करेंगे। जे एम पी थर्टी का मतलब होता है कुछ भी हो जाए, कंडीशन वंडीशन नहीं है, बस आप जंप कर दो चुपचाप। तो आपने जंप कर ली, थर्टी पर आ गए हो आप। चलो अब थर्टी पर आ गए हो, एल डी डी थ्री हंड्रेड बताओ भाई, L D D three hundred, खुद करो, वैल्यूज देख लेना, चेंज हो चुकी हैं, अपडेटेड वैल्यूज का जवाब देना है। L D D three hundred, L D D three hundred, जवाब दो। मेरे अक्यूमुलेटर में क्या वैल्यू आनी चाहिए? L D D three hundred. Ayesha गौर से देखो, वैल्यूज अपडेट हो गई हैं, गौर से देखो वैल्यूज अपडेट हो गई हैं। L D D three hundred पे वैल्यू वो जीरो, फिर वन हो गई थी, सही है। अब हम क्या लोड करेंगे अक्यूमुलेटर में? वैल्यू वन, यहाँ पे मैंने वैल्यू वन लोड कर दी। चलो बेहतरीन। अब चलते हैं थर्टी वन पे, थर्टी वन पर आ जाओ। I N C A C C, I N C A C C मतलब इंक्रीमेंट करवाना है। कहाँ पे इंक्रीमेंट करवाना है? अक्यूमुलेटर के अंदर। तो this was one, अब क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। बेहतरीन। थर्टी टू पे चलते हैं। S T O three hundred, S T O three hundred का मतलब क्या है? स्टोर कर दो जो भी अक्यूमुलेटर में वैल्यू है, कहाँ पे स्टोर कर दो? थ्री हंड्रेड पे जाके। तो टू को हम कहाँ पे स्टोर कर देंगे? थर्टी टू में। थर्टी टू में हम स्टोर कर देंगे, थ्री हंड्रेड पे जाएंगे और वहां पे अब हम टू लिख देंगे। चलो let's move on. Thirty three, index register, I N C I X, index register की वैल्यू अब क्या हो जाएगी बताओ भाई? What will be my updated value of index register? Index register की वैल्यू क्या हो जाएगी? It's now two. Index register की value was incremented once before, तो वन हो गई थी, अब वन के बाद जो है वो टू हो जाएगी। तो यहाँ पे हम इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दिया। चलो C M P hashtag two thirty four, C M P hashtag two करो भाई मेरे साथ कंपेयर। सी एम पी टू के साथ कंपेयर करना है, किस चीज को कंपेयर करना है? कंडीशन है अक्यूमुलेटर की वैल्यू को। एसीसी में क्या वैल्यू है मेरे पास? अक्यूमुलेटर में वैल्यू है टू, कंपेयर करो भाई, कंपेयर ट्रू हो गया मेरा, बेहतरीन, कंडीशन मेरी ट्रू हो गई है। अब चलते हैं थर्टी फोर पे, थर्टी थ्री तक कर लिया था हम लोगों ने, थर्टी थ्री के बाद we have thirty four. Thirty four में हमने कंपेयर किया। Sir will we always compare value? बिल्कुल ऐसे ही मादी, हम हमेशा जब भी सीएमपी की बात होगी अक्यूमुलेटर से ही कंपेयर करना है, ठीक है। चलो अब थर्टी फोर में हमने कंपैरिजन कर लिया, क्या हम थर्टी फाइव अटेम्प्ट करेंगे? यस या नो? जेपीएन, जेपीएन क्या कहता था? If false then jump. JPN क्या कहता था? If false then jump. अगर फॉल्स होऊंगा तो जंप करूंगा, वरना नहीं करूंगा। If false then jump, बेहतरीन। तो हम थर्टी फाइव को इग्नोर कर देंगे, हम थर्टी फाइव को इग्नोर कर देंगे, बिल्कुल ऐसे ही अब्दुल्ला इमरान, हम थर्टी फाइव को इग्नोर कर देंगे क्योंकि वो हो ही नहीं रहा। तो हम किस पे चले जाएंगे? थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स पे एंड हो गया, that's it. ये हैं आठ मार्क्स आप लोगों के।
सब मेरे साथ हैं यहाँ तक? कोई ऐसा बंदा जिसके हवा आसमानों पर से गुजर रही है चीज़ें, बताओ जल्दी चैट पे एक्टिव हो मेरे साथ। अच्छा एक सवाल और है, कोई मसला नहीं बेटा, कोई मसला नहीं मादी, कोई इशू की बात नहीं है। हम लोगों को ग्रेडिंग जो की जाएगी वो इन तीन चीज़ों को देख के कर रहे हैं वो। एक तो आप लोगों का ये वाला रो, इसको देख के ग्रेड कर रहे हैं, उसके बाद जो मार्क स्कीम के मुताबिक है इस चीज़ को देख के ग्रेडिंग कर रहे हैं, फिर उसके बाद इस पर्टिकुलर रो को देखने के बाद ग्रेडिंग कर रहे हैं, डी वाली चीज़ को, ट्वेंटी फिफ्थ को, एंड that's it. ये तीन रोज हैं ग्रेड करने के आपके, ये सही है तो मतलब आपको मार्क्स मिल गए पूरे। कभी कभार होती है ग्रेडिंग इस तरीके से, वो तीन चार लाइनों को कर देते हैं हाईलाइट, बोलते हैं ये सही है सारी तो ठीक है, फिर बोलते हैं तीन चार लाइनों को और, फिर ये इस तरीके से डिवाइड करके भी ग्रेड करते हैं। तो कोई टेंशन की बात नहीं है हमें, हमारे आंसर सारे सही हैं। इसको कितना टाइम लगना चाहिए? इसको टाइम लगना चाहिए maximum three to five minutes में हो जाना चाहिए, थ्री टू फाइव मिनट्स। इससे ज़्यादा भी अगर लग जाए कोई इशू की बात नहीं है, क्योंकि paper 1 आसान है भाई, बहुत टाइम होता है उसमें। अगर सब चीज़ें याद हैं तो फिर क्या मसला है, कोई मसले की बात नहीं। इनमें टाइम देना है। लॉजिक गेट्स के क्वेश्चंस हो गए, ट्रेस टेबल वाले जो क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपको पूरी लॉजिक गेट्स की ट्रेस टेबल बना के करना होता है, ट्रुथ टेबल बनानी जो होती है वो हो गई, ये चीज़ हो गई, इसमें टाइम देना है क्योंकि वो कन्फ्यूजन हो जाती है बच्चों को। सही है। अब एक सवाल और है, वो मैं नहीं करवा रहा, वो आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ। तो मैं अभी आप लोगों को ग्रुप पे जो है वो एक वो भेजूंगा, एक डॉक्यूमेंट भेज रहा हूँ, कंपाइल्ड नोट्स। हाँ मैं वही चाह रहा हूँ तुम लोग अब थोड़ी प्रैक्टिस करो उसकी ना। मैं तुम लोगों को भेज रहा हूँ, तो उसको अगर तुम लोग प्रिंट करवा सकते हो तो प्रिंट करवा लो कल की क्लास से पहले, बस कल की क्लास से पहले उसको सॉल्व करना है। सही है, कल की क्लास तक यही सेम है, तकरीबन सिमिलर क्वेश्चन है जो अभी हमने ये लास्ट वाला अटेम्प्ट किया था ना, सेकंड क्वेश्चन, बिल्कुल तकरीबन सिमिलर क्वेश्चन है। तो इसको अटेम्प्ट करके आना, वरना तुम लोग कल की क्लास में जो है हम लोग रिलेटिव एड्रेसिंग करेंगे और असेंबलर के क्वेश्चंस करेंगे। सही है, तो वो थोड़ा सा डिफरेंट पर्सपेक्टिव होगा, चीज़ों को देखेंगे। सही है, तो let's start. आप लोग जो हो कल करके आना है सबने। मैं आप लोगों को जो हूँ प्रिंटेड डॉक्यूमेंट भेज रहा हूँ, प्रिंटेड बोल रहा हूँ मैं, कंपाइल्ड डॉक्यूमेंट भेज रहा हूँ। बिल्कुल अभी फ़ौरन हो जाएगी, टेंशन नहीं। सही है, आप लोगों को डॉक्यूमेंट भेज रहा हूँ, सबने कल तक सॉल्व कर कराना है उसको, जो लास्ट क्वेश्चन उसके अंदर मौजूद है। ठीक है जी, अगर सबको यहाँ तक क्लियर है तो आप लोग जा सकते हैं, वरना जिसको क्वेरीज है मैं यहीं पर मौजूद हूँ आप लोगों के साथ। ठीक है, let me stop the recording.